Welcome guys on my YouTube channel Universal Think. दोस्तों, आज मैं आपको इस वीडियो में पूरी जानकारी दूंगा कि आप एक सिंपल साइकिल में hubmotor कैसे लगा सकते हैं, उसकी कितनी स्पीड होती है, वो कितने स्पोक में होती है, आप कैसे अपने घर पे मंगा सकते हैं, इसमें कौन सी बैटरी है, कितने किलोमीटर चलती है, ये सभी जानकारी मैं इस वीडियो में दूंगा। अपना नंबर भी इसी वीडियो में बताऊंगा, तो आप इस वीडियो को पूरा वॉच कीजिए, पूरा देखिए, जैसे आप ये समझ सके कि आप एक साइकिल को इलेक्ट्रिक साइकिल में कन्वर्ट कैसे कर सकते हैं या अपनी एक साइकिल को अपने घर पे कैसे बना सक बना सकते हैं, इलेक्ट्रिक में कन्वर्ट कर सकते हैं, या मुझसे भी ये आप कैसे परचेज़ कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, बात कर लेते हैं इस साइकिल की। दोस्तों, आपको पता है कि हमारे देश में बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो साइकिल का यूज़ करते हैं और अपने काम पर या अपने दैनिक जीवन में कुछ भी काम करते हैं तो वो साइकिल पर ही चलते हैं। लेकिन दोस्तों, हमारे साथ समस्या ये होती है कि हमारे देश में जो मज़दूर वर्ग है वो अपने घर से जब काम के लिए निकलते हैं तो वो काम पर जाते जाते ही इतना थक जाते हैं कि उन्हें वो काम और जो उनका अपना काम है उसे करने के लिए काफ़ी मशक्क़त करनी पड़ती है, काफ़ी मेहनत करनी पड़ती है। तो इसी चीज़ को मेरे मन में था बहुत दिन से, तो इसी चीज़ को समाधान करने के लिए मैंने बड़ी साइकिल में, जी हाँ दोस्तों, बड़ी साइकिल में मैंने एक hubmotor लगा दी है, वो भी पिछले वाले टायर में, आप देख सकते हैं। वो मैंने इसलिए लगाई है, काफ़ी लोगों की रिक्वायरमेंट थी कि भैया रेंजर साइकिल में तो छत्तीस स्पोक होते हैं, उसमें तो आपने लगा रखी है, लेकिन बड़ी साइकिल में छत्तीस स्पोक नहीं रहते, चालीस स्पोक रहते हैं, उसमें भी लगा दीजिए। तो दोस्तों मैंने ये लगा दी है अपनी छत्तीस स्पोक की hubmotor एक बड़ी साइकिल में, है ना, आप देख सकते हैं। इसमें मैंने बैटरी बॉक्स भी, मैंने क्योंकि ये एक मज़दूर व्यक्ति था जो बेचारा काम पे जाता था, उन्होंने बहुत जिद करी थी, तो मैंने इसमें ये बॉक्स वगैरह ये सब चीज़ मैंने लगा दी थी अपने ही तरीके से, जैसा कि आप देख सकते हैं। दोस्तों जो इसकी स्पीड है वो 40 किलोमीटर प्रति आवर है, 35 से 40 किलोमीटर प्रति आवर की स्पीड है। इसमें मैंने पैडल असिस्ट, लाइट, थ्रोटल वो सभी चीज़ मैंने लगा रखी है, जैसे एक स्कूटी में होती है, है ना। दूसरी चीज़ दोस्तों बात आती है कि आप इसे घर पे कैसे बना सकते हैं। देखिए दोस्तों, इसे घर पे बनाने के लिए आप मुझसे किट परचेज़ कर सकते हैं। किट मैं आपको उपलब्ध करा दूंगा, hubmotor किट उपलब्ध करा दूंगा, जिससे आप अपनी साइकिल में लगा सकते हैं। लेकिन दोस्तों उसके लिए यदि आपको छत्तीस स्पोक की साइकिल के लिए चाहिए, मान लिया रेंजर के लिए चाहिए, तो आप मुझसे केवल केवल किट खरीद सकते हैं। लेकिन यदि आपको इस तरह की बड़ी साइकिल में लगाना है तो दोस्तों मुझे मुझसे आप एक बड़ा सा रिम परचेज़ करना पड़ेगा जो कि छत्तीस स्पोक का है, क्योंकि आपको पता है कि बड़ी साइकिल में चालीस स्पोक रिम होता है, है ना। इसमें मैंने लाइट और हॉर्न भी सब चीज़ की व्यवस्था कर रखी है, जैसे कि आप इसमें देख सकते हैं। आप इसे पैडल से और इसे रेस से दोनों तरीके से चला सकते हैं। ये नहीं है कि आपकी जब बैटरी ख़त्म हो गई है तो आप इसे नहीं चला सकते, आप इसे फिर पैडल से चला सकते हैं। इसमें मैंने पैडल असिस्ट भी लगा रखा है, ये सभी चीज़ें मैंने इसमें लगा रखी है। hubmotor इसमें छत्तीस छत्तीस वोल्ट की और तीन सौ पचास वाट की लगा रखी है, है ना। बैटरी इसमें अट्ठारह ए एच की और चौबीस छत्तीस वोल्ट की लगा लगा रखी है, जो कि इसे लगभग सत्तर से अस्सी किलोमीटर चलाने में मदद करती है, है ना।
तो ये दोस्तों सत्तर से अस्सी किलोमीटर ये मेरी साइकिल चलती है। यदि आपको ये परचेज़ करनी है तो दोस्तों मेरे घर पे आ सकते हैं। मेरे घर का जो एड्रेस है वो है मेरठ, और जो मेरठ के आसपास से है, जैसे बागपत से या बिजनौर से, बड़ौत से, बुलंदशहर से, हापुड़ से, हरिद्वार से, है ना, और मुजफ्फरनगर से या ज़िला अमरोहा से या रुड़की से, जो जो मेरे आसपास के ज़िले हैं, आप मुझसे घर पे आके भी ले सकते हैं। मैंने अपने घर का एड्रेस बता दिया है। मेरे घर का एड्रेस है मेरठ में रोहटा रोड पर, है ना। मैं इसमें वीडियो में नंबर भी दे दूंगा, आप मेरे से संपर्क करके बता सकते हैं कि आप कहाँ से हैं और आप कब आना चाहते हैं। आप मुझसे एक दिन पहले बात करके बता सकते हैं। और आप मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस के लिए दोस्तों मैं आपको हमेशा देता रहूँगा ऐसी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस। आप मेरे चैनल को विजिट करेंगे तो आप देखेंगे कि मैंने ऐसे बहुत सारी वीडियो बना रखी है। लोग बहुत सारे मेरे घर पे आके सामान परचेज़ कर सकते हैं, करते हैं। लेकिन दोस्तों इसका मतलब ये नहीं कि आप यदि दूर से हैं तो मुझसे सामान परचेज़ नहीं कर सकते। यदि आप आउट ऑफ स्टेट से हैं, मतलब दूर के स्टेट से हैं, महाराष्ट्र से है, कर्नाटका से है, केरल से है, पंजाब या राजस्थान से है, तो भी आप मुझसे संपर्क कर सकते हैं। वो मैं आपको कोरियर के माध्यम से सामान भिजवा सकता हूँ। यदि आपको बनी हुई इलेक्ट्रिक साइकिल चाहिए तो भी मैं आपको आपको भिजवा सकता हूँ आपका सामान। यदि आपको सिर्फ किट चाहिए तो भी आप मुझसे संपर्क करके अपने घर पे किट मंगा सकते हैं। इसमें दोस्तों हम एडवांटेज की बात कर सकते हैं, इसमें फ़ायदा क्या है दोस्तों। इसमें सबसे बड़ा तो यही फ़ायदा है कि ये एक पोल्यूशन रहित है, मतलब इसमें पोल्यूशन नहीं होता साइकिल में। और सबसे अच्छी चीज़ है कि आप इसमें दो से तीन बंदों को भी बैठा के चल सकते हैं, है ना। और आप इसमें लाइट भी है इसमें, और इसमें ये है कि आप सिर्फ दो से तीन रुपये की बिजली में आप इसमें सत्तर से अस्सी किलोमीटर चलते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप सिर्फ इसे एक बार चार्ज करते हैं तो इसमें केवल दो रुपये की बिजली आपकी खर्च होगी, जिससे आप सत्तर से अस्सी किलोमीटर चलेंगे। और इसमें कोई इतना खर्चा नहीं है, क्योंकि मेरे जो भाई लोग हैं, जो मज़दूर लोग हैं, वो बहुत सारे देखता हूँ मैं, और आप भी देखते होंगे, बहुत सारे लोग साइकिल से ही चलते हैं, जो कि इलेक्ट्रिक बहुत सारी जो सादी साइकिल होती है, है ना, उस पर ही अपना टिफ़िन लगा के चलते हैं। और उसी चीज़ को मैं देख रहा था काफ़ी दिन से, और मेरे पास डिमांड भी आ रही थी कि भैया आपने रेंजर साइकिल में तो लगा दी है, लेकिन आप बड़ी साइकिल में लगाइए। इसलिए दोस्तों मैंने, आप देख सकते हैं, बड़ी साइकिल में मैंने अच्छी तरह फिट कर दी, पीछे फिट करी है, जिससे आप पैडल से भी चला सकते हैं। यहाँ से आप इसे स्टार्ट कर सकते हैं। इसमें थ्रोटल भी लगाने बहुत मुश्किल थे, लेकिन दोस्तों मैंने थ्रोटल भी लगा दिए हैं, सिर्फ और सिर्फ आपकी रिक्वायरमेंट पे। बहुत दिन से दोस्तों मैं वीडियो बना रहा हूँ। देखो इसमें मैंने इसमें इस बॉक्स में कंट्रोलर बॉक्स भी रख दिया, इसमें बैटरी भी रख दिया, इसमें मैंने एक वो भी लगा दिया था चार्जिंग पॉइंट, है ना। इसमें चार्जिंग पॉइंट वॉइंट सब चीज़ लग रही है। बहुत ही आसान है इसे लगाना। आप या तो किट मंगा लीजिए, किट मंगा के आप अपने घर पे लगा सकते हैं, है ना। आपको बस करना ये है, सिर्फ hubmotor के कनेक्शन आपको कंट्रोलर में कर लेने हैं, और इसके सारे जो बस मतलब ये है कि बहुत सारे इक्विपमेंट जो आपको मिलता है उसके सारे इक्विपमेंट के कनेक्शन आप कंट्रोलर में कर लेना, आप बैटरी लगा लेना। सबसे एक दरख्वास्त दरख्वास्त करूंगा कि यदि आप इलेक्ट्रिक कंपोनेंट से इलेक्ट्रिक व्हीकल बना रहे हैं तो आप प्लीज़ इसमें सिर्फ आप इलेक्ट्रिक व्हीकल के लिए लिथियम बैटरी ही यूज़ करें, क्योंकि दोस्तों यदि आप लेड एसिड बैटरी यूज़ करोगे वो काफ़ी महँगी होती है और मतलब महँगी भी नहीं होती, लेकिन दोस्तों वो काफ़ी जो है वेट होता है उसमें, भारी होती है और यदि वो गिर जाते हैं तो वो एकदम ख़राब हो जाती है और ना ही वो ज़्यादा एवरेज आपको प्रोवाइड कराता है, वो काफ़ी कम एवरेज प्रोवाइड कराता है, है ना। इसमें मैंने सब टाइप वाई के माध्यम से इसे बिल्कुल अच्छे तरीके से कर रखा है। इसमें लाइट वगैरह लगा के इसमें आप लाइट को अपनी तरह से एडजस्ट कर सकते हैं, है ना। और यदि आपको गियर मोटर किट चाहिए, hubmotor किट चाहिए, कुछ भी आपको कंपोनेंट चाहिए, आप मेरे नंबर पर संपर्क कर सकते हैं। मेरा नंबर मैंने आपको स्क्रीन पे दे रखा है, आप इस नंबर पे संपर्क करके मुझसे बात कर सकते हैं, है ना। अब चलते हैं इसकी राइड पे। दोस्तों मैंने तैयार हो गया हूँ इसकी राइड पे, है ना। इसमें पैडल असिस्ट भी लग रहा है, लेकिन दोस्तों हम इसे रेस से चलाएंगे। देखिए दोस्तों मैं काफ़ी आराम से रेस से चला पा रहा हूँ, है ना, क्योंकि गली है इसलिए मैं इसे आराम से चला रहा हूँ, नहीं तो इसमें दोस्तों पैंतीस से चालीस स्पीड है जो कि कंट्रोल करनी आसान नहीं होगी मेरे लिए। देखिए दोस्तों काफ़ी अच्छी चल रही है, आप देख सकते हैं। इसमें मैं एक चीज़ और अच्छी है दोस्तों, इसमें बहुत ही आराम से आप बैठ के चलते हैं। रेंजर साइकिल में तो थोड़ा थक भी जाते हैं आप, लेकिन इस साइकिल में ऐसा कुछ भी नहीं है। इस साइकिल में आप आराम से चलते हैं, देख रहे हो भाई, मौज ही कर दिया टेक्निकल आशीष ने। इसलिए टेक्निकल आशीष का आप चैनल सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। आप देखिए दोस्तों मेरे चैनल आपको सब्सक्राइब करके ही जाना पड़ेगा, है ना। प्लीज़ दोस्तों आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लेना, लाइक कर देना, कमेंट कर देना। यदि आप मुझसे बात करना चाहते हैं तो मुझसे बात कर सकते हैं, मेरे घर पे भी आ सकते हैं, है ना। और वो सभी चीज़, और जो छोटे बच्चे हैं मैं उनसे ज़रूर कहूँगा कि दोस्तों यदि आपके कोई छोटे बच्चे हैं और वो मेरी वीडियो देख के आपसे ज़िद कर रहे हैं तो दोस्तों प्लीज़ अपने बच्चे को ज़रूर इसे बनवाने दीजिए, क्योंकि यदि आपका बच्चा सोच पा रहा है इसे बनाने की, ये बहुत अच्छी बात है। और हमारा जो भारत है वो आगे जाके इलेक्ट्रिक ही, मतलब सब चीज़ इलेक्ट्रिक में हो जाएगी, क्योंकि पेट्रोल की कीमत ही इतनी बढ़ रही है कि हम अपने व्हीकल नहीं चला पाते। इसलिए दोस्तों मैं चाहूँगा कि आप अपने बच्चों को ना रोकें, अपने बच्चे को ज़रूर करने दें, है ना। और दोस्तों दुनिया देखेगी जब आपको बच्चे इसे बना के तैयार करेगा, इसलिए मुझसे ख़रीद के या मतलब मुझसे ख़रीदो या ना ख़रीदो, या आप ये कहोगे कि आप अपने ख़रीदने के लिए कह रहे हैं, दोस्तों आप कहीं से भी ख़रीदना, लेकिन मैं ये कहूँगा कि अपने बच्चों का बिल्कुल भी मना मत करना यदि वो कुछ करना चाहता है इलेक्ट्रिक कंपोनेंट के बारे में, इलेक्ट्रिक की दुनिया के बारे में यदि कुछ करना चाहता है तो वो ज़रूर करने दे, है ना। दोस्तों देखिए मैंने इसमें पैडल असिस्ट भी लगाया है। पैडल असिस्ट का दोस्तों ये कार्य होता है कि पैडल असिस्ट लगा के यदि आप रेस नहीं देते और आप पैडल लगा पैडल मारते हैं तो साइकिल बहुत ही फ्री चलती है, बहुत ही तेज़ चलती है। आपको ऐसा लगेगा कि मैं पैडल मार भी नहीं रहा और ये फिर भी तेज़ चल रही है। पैडल असिस्ट का ये कार्य होता है इसमें, है ना। तो दोस्तों वीडियो अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद, जय हिंद। एक बार फिर से आप इसे आराम से देख सकते हैं। मैंने वीडियो काफ़ी लंबी हो गई है मेरी, फिर भी देखिए दोस्तों मैंने एक कोशिश की है मैं एक छोटी सी वीडियो में पूरी जानकारी दे सकूं, है ना।
इस पर आप तीन बंदे बैठा के चल सकते हैं, लोड कैपेसिटी इसकी इतनी अच्छी है। बैटरी और मोटर की एक साल की गारंटी मैं प्रोवाइड कराता हूँ। बैटरी की भी एक साल की गारंटी है, मोटर की भी एक साल की गारंटी है। नहीं, मोटर की छः महीने की गारंटी है, है ना, सॉरी, मोटर की छः महीने की गारंटी है, बैटरी की एक साल की गारंटी है। चार्जर यदि आप लोगे तो उसकी भी। अब दोस्तों मुद्दे पर बात आती है। देखिए दोस्तों, जो इसका प्राइस होने वाला है वो hubmotor, सिर्फ यदि hubmotor किट का प्राइस है वो आठ हज़ार रुपये है, जैसे कि मैंने थंबनेल में लगा रखा है, वो सिर्फ hubmotor किट का प्राइस है। यदि आप बैटरी और चार्जर के साथ hubmotor किट लेते हैं तो वो सोलह हज़ार रुपये की है। और यदि दोस्तों आप मेरी साइकिल के साथ अभी पूरे सामान लेते हैं तो दोस्तों बीस हज़ार रुपये की है। जी हाँ दोस्तों, बीस हज़ार रुपये की आपको साइकिल पूरी मिलने वाली है यहाँ पे, जो कि तीस से पैंतीस किलोमीटर एवरेज की रहेगी ना। दोस्तों यदि आपका कोई पड़ोसी है या आपके बच्चे हैं, उन्हें साइकिल, electric cycle ज़रूर दिलवाएं, क्योंकि दोस्तों एक तो वो पोल्यूशन रहित होगा, आपको कोई पकड़ेगा नहीं, है ना। ये सभी जानकारी मेरा पर्पज़ था कि मैं एक वीडियो में दे दूं। देख सकते हैं दोस्तों आप, सब चीज़ जेन्युइन करके बना रखी है मैंने, है ना। इसमें दो लोग हैं, एक पीछे वाला लोग भी है, एक आगे वाला लोग भी है। काफ़ी ज़्यादा इसकी डिमांड है आज के समय में, इसलिए मैंने अब आपके लिए सॉल्यूशन क्या है तो दोस्तों आप भी मेरे लिए एक सॉल्यूशन कर दो। जो मेरे नीचे, आपके नीचे रेड कलर का आइकन है, उसे प्लीज़ ब्लैक कर दो यार, ठीक है, प्लीज़ उसे ब्लैक कर दो ताकि आपको आने वाली वीडियो सबसे पहले मिल सके। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। यदि आपको दोस्तों वीडियो थोड़ी सी भी अच्छी लगे तो लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूलें। आपके साथ आपका भाई आशीष कुमार। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। आपसे भगवान से गुजारिश करूंगा कि आप और आपका परिवार स्वस्थ रहे, सुखी रहे और खुशहाल रहे। आप electric cycle ज़रूर बनाएं, मेरी ऐसी आशा है। और कुछ भी मदद पड़ने पर आप मुझे याद कर सकते हैं, हर समय मैं आपके लिए अवेलेबल हूं। बस आप मुझे कॉल पाँच से छः के बीच में मिलाना। धन्यवाद, जय हिंद, जय भारत। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे, तब तक के लिए वंदे मातरम। चैनल को सब्सक्राइब करके ज़रूर जाना।